तो इस वीडियो में हम लोग देखेंगे कि हम लोग MS Excel में Absolute Reference कैसे बनाते हैं तो उसके पहले if you are new to my channel then please subscribe the channel, like the video and share the video So let's start the video तो हमारे सामने Absolute Reference का एक data है जिसमें हमारे पास sales है, sales percent और bonus हम लोग को find out करना है तो चलिए start करते हैं वीडियो को तो हमारे पास sales है, तो हमें निकालना है sales percent तो चलिए first percent का हम देखते हैं sales percent क्या होगा First percent का हम देखते है equal to दिजे, equal to देने के बाद आपको sales को select करना है divide करना है total sales को select करिए और उसके बाद F4 की से lock कर दिजे और enter कर दिजे तो यह हमारे पास sales percent निकल गया मैं आपको बता देता हूँ अगर आप sales percent निकाल रहे हैं और F4 की से lock नहीं कर रहे हैं और आप drag कर रहे हैं mouse से तो आपका जो यह data है हमेसा change होते रहेगा तो make sure अगर आप लोग absolute difference बना रहे हैं तो हमेसा F4 से last में उसको lock करें चलिए दूसरा person का देखते है equal to दीजे equal to देने के बाद sales को select करें divide का sign लगाईए और total sales से इसको divide करें और last में F4 से lock करें F4 से lock करने के सामें आपको यह dollar sign आपको दीएगा उसके बद आपको enter करना है तो देखें यहां में दूसरा person का भी sales percent निकल गया है तिसरे का भी वसी होगा equal to दीजे equal to देने के बाद sales select करें divide with total sales and lock with F4 और enter तो यह तिसरा person का भी आ गया अगर आप देखें मैं यहां पर F4 से lock करें तो मैं यहां से drag करूंगा तो यह सब का sales percent निकल गया अगर मैं ड्राइग नहीं करता तो data change हो जाता तो make sure अगर आप sales percent या bonus दोनों निकाल रहे हैं तो आपको F4 से lock करना है चलिए bonus निकालते है bonus निकालने के लिए आपको equal to देना है और formula मिचा के if formula को select कर लेना है formula आने के बद आपको sales को select करना है less than equal to लगा के bonus value को select करना है फिर आपको comma देना है comma देने के बद आपको वापस sales में आना है select करना है और into इस बार करना है true value से फिर आपको comma देना है sales को select कर लेना है और इस बार into करना है false value से और उसके बाद आपको F4 से lock करना है तो मैं यह lock किया देखिए dollar sign दिख रहा है और enter तो यहां देखिए मेरा bonus है 400 है दुसरे का भी वसी होगा equal to दीजिए equal to दिने के बाद formula section में आईए if formula को apply कीजिए sales को select करिए less than equal to bonus value को select करिए comma दीजिए sales को select करिए into true value फिर comma sales को select करिए into false value और F4 से lock करिए and enter तो यह ask का देखिए इसका भी bonus निकली है तिसरे वाला का भी वसी होगा equal to दीजिए if formula को लगाए sales को select करिए smaller than equal to दीजिए bonus वाली को select करिए comma दीजिए फिर sales को select करिए into true value comma वापस sales को select into false value and F4 से lock और enter करिए तो इसका भी यह bonus value आगिया इसका भी वसी होगा equal to दीजिए if formula को लगाए sales को select करिए less than equal to करके bonus value select करिए comma दीजिए sales select into true value फिर comma वापस आप sales select करिए into false value और F4 से lock करके enter करिए तो इसका भी यह 300 आ गिया अब मैं इसको drag करूंगा तो सब का bonus आ जाएगा तो यह दिश्ची सब का bonus आ गिया तो मैंने यह bonus और sales percent निकाला तो मैंने F4 से सब data को lock किया अगर आप F4 से lock नहीं करेगा तो आपका यह data है यह change होते रहेगा जितने बार भी आप sales percent और bonus निकाल लिएगा तो आप लोगों को समझ में आ गया होगा कि absolute reference निकालते कैसे हैं absolute reference निकालने के लिए आपको F4 से हुई data को select जो आप apply करने उसे lock करिए तो आपका absolute reference निकल जाएगा तो मैं आपको मिलूँगा एक नए वीडियो के साथ तब तक के लिए अगर आपने मेरे चैनल को subscribe नहीं किया है तो subscribe the channel वीडियो को like कर दीजे और वीडियो को share करिए तब तक के लिए stay tuned and goodbye